वेरी गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं डॉक्टर B B Jaimini. आप लोग बीएससी पार्ट फर्स्ट के स्टूडेंट्स हैं। एडवांस कैलकुलस का सेकंड पेपर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। पिछले टर्म पे मैंने आपको अनवालोप, एनवलप्स के बारे में बताया था। एनवलप या अनवालोप क्या होता है, ठीक है। वह वक्र जो एक प्राचल वाले वक्रों के कुल, मतलब family of plane curves of one parameter के प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है तथा उस वक्र के प्रत्येक बिंदु को कुल का कोई न कोई सदस्य स्पर्श करे तो वह वक्र अनुवालोप कहलाता है, ठीक है। फिर मैंने इसकी मैथमेटिकल डेफिनेशन भी आपको बताई थी कि भाई वक्रों के एक समतल कुल का अनुवालोप कुल के ऐसे किन्हीं दो वक्रों के प्रतिच्छेद बिंदु के सीमांत स्थिति का बिंदुपथ होता है, जिसमें से एक वक्र दूसरे वक्र के साथ, जिसे स्थिर मान लिया जाता है, संपाती होने को टेंड करता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी। फिर मैंने आपको बताया था कि भाई अपन कैसे निकालेंगे अनुवालोप, अनुवालोप ज्ञात करने की विधि क्या है। तो सबसे पहले तो वक्र कुल का समीकरण है कोई F X Y alpha equal to zero, ठीक है। इसमें अल्फा प्राचल होता है तो प्राचल के सापेक्ष अपन आंशिक अवकलन करके डेल एफ डेल अल्फा निकालेंगे, ठीक है। फिर डेल एफ डेल अल्फा को जीरो कर देंगे, ठीक है। तो इससे और वक्र के समीकरण से, मतलब del F del alpha equal to zero से एक इक्वेशन आएगी और जो वक्र कुल का समीकरण है F X Y alpha equal to zero, इन दोनों समीकरणों से अपन अल्फा का विलोप करेंगे प्राचल का, ठीक है। तो उससे जो समीकरण प्राप्त होगी वही अनुवालोप की समीकरण होती है, ठीक है बच्चों। तो इस पे मैंने आपको सवाल भी करके बताए थे, ठीक है ना। एक थ्योरम भी बताई थी, जिस थ्योरम थी कि सिद्ध करना है कि सामान्य वक्रों के कुल का अनुवालोप कुल के प्रत्येक सदस्य को स्पर्श करता है, ठीक है। ये भी मैंने करके बताया था। और यदि वक्र कुल का समीकरण द्विघात समीकरण है, ठीक है, A alpha square plus B alpha plus C equal to zero, तब अपने एक अनुवालोप का समीकरण मैंने बताया था, जो अब इस समीकरण अपने को B square minus four A C equal to zero प्राप्त हुआ था, ठीक है बच्चों। तो इस पर अपने आधारित कुछ सवाल भी करे थे, ठीक है। और एक मैंने आपको छोटा सा एक थ्योरम बताया था कि किसी वक्र कुल और उसके अनुवालोप के लिए सिद्ध करना कि किसी निर्दिष्ट कुल के किसी भी वक्र का कोई भी विचित्र बिंदु उसके बिंदु उसके अनुवालोप पर होता है, ठीक है। ये भी अपन ने प्रूव करके बताया, कुछ सवाल भी बताए थे। तो आपको अनुवालोप तो स्पष्ट हो गया होगा। इसका जो नेक्स्ट पार्ट है बच्चों वो है अपना Evolute, ठीक है, Evolute आपका नेक्स्ट पार्ट है केंद्रज। Evolute का मतलब केंद्रज, ठीक है। तो आज का लेक्चर अपना केंद्रज पर आधारित होगा, ठीक है। केंद्रज क्या होता है, केंद्रज किसी वक्र के लिए उसकी परिभाषा क्या होती है और उसको दिए गए वक्र से केंद्रज किस तरीके से निकालते हैं, ठीक है बच्चों। तो आज इस पर आधारित लेक्चर है, तो इसलिए ध्यान से पढ़ें। यहाँ पर मैंने केंद्रज की परिभाषा आपको दिखाई हुई है फर्स्ट स्लाइड में, ठीक है। वक्र के वक्रता केंद्र का बिंदु पथ उसका केंद्रज कहलाता है, ठीक है। वक्रता के बारे में अपन ने वक्रता वाले चैप्टर में पढ़ लिया है, ठीक है। ये हमें पता है कि वक्र के बिंदु P पर वक्रता केंद्र बिंदु P तथा बिंदु Q पर अभिलंबों के प्रतिच्छेद बिंदु का लिमिटिंग केस होता है, मतलब Q will tend to P, ठीक है। इस केस में यदि अभिलंबों का प्रतिच्छेद बिंदु है P और Q पर, ठीक है, तो ये वक्रता केंद्र होता है। ये मैंने आपको वहाँ पर वक्रता केंद्र निकाल के भी बताया था कर्व्स का, ठीक है। तो आते हैं वक्र के अभिलंबों का अन्वालोप वक्र का केंद्रज होता है। तो वक्र के अभिलंब निकालेंगे, फिर उनका अन्वालोप निकालेंगे, तो जो अन्वालोप होगा वही वक्र का केंद्रज कहलाता है, Evolute कहलाता है, ठीक है बच्चों। तो ये आपको मैंने बेसिक परिभाषाएँ आपको बताई, कुछ डिफरेंस भी बताए एनवलप और Evolute में, ठीक है, एनवलप और केंद्रज में। यहाँ केंद्रज की परिभाषा मैंने फर्स्ट स्लाइड में आपको बताई, ठीक है। तो सबसे पहले अपन सवाल करके देखते हैं कि अभिलंब निकालेंगे वक्र के और उनके अपन प्रतिच्छेद बिंदु निकालेंगे, तो अनुवालोप प्राप्त हो जाएगा, वही केंद्रज हो जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल दे करके मैंने आपको ये बताया, जैसे सेकंड स्लाइड में ये आपको एग्जाम्पल है कि परवलय है y square equal to four x, उसका केंद्रज अपने को ज्ञात करना है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ ये मान करके केंद्रज अभिलंबों का अनुवालोप होता है, ये इसकी परिभाषा है अनुवालोप ये, ये, ये केंद्रज की, ठीक है। तो केंद्रज का समीकरण ज्ञात करते हैं। अपने को पता है कि निर्देशांक ज्यामिति से y square equal to four x जो परवलय का समीकरण है उसके किसी अभिलंब की समीकरण ये दी जाती है y is equal to m x minus two a m minus a m cube, जहाँ पर m प्रवणता होती है, ठीक है। समीकरण नंबर एक में मैंने इसको अभिलंब के समीकरण को दिखा रखा है, ठीक है। यहाँ पर m प्राचल है। समीकरण एक का m के सापेक्ष आंशिक अवकलन करते हैं अपन, ठीक है। तो आंशिक अवकलन करने से आपको ये इक्वेशन प्राप्त हो गई, जिससे ये m का मान प्राप्त हो जाएगा। समीकरण नंबर दो में मैंने इसको दिखा रखा है कि m equal to x minus two a upon three a का अंडर रूट, ठीक है। ये अपने को m का मान मिल गया, ठीक।
इस m का मान का क्या करेंगे अपन, ये मैंने आपको बताता हूँ नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है बच्चों। तो अब क्या करते हैं अपन, समीकरण नंबर एक में आपको अभिलंब का समीकरण प्राप्त हो गया, ठीक है, और समीकरण नंबर दो में आपको m का मान प्राप्त हो गया। तो समीकरण नंबर दो से m का मान उठा करके मैं समीकरण नंबर एक में रख देता हूँ, ठीक है। तो m का एक तरीके से विलोपन हो जाएगा। तो समीकरण नंबर एक एवं समीकरण नंबर दो से m का विलोप करने पर, ठीक, तो y is equal to x minus two upon three a का होल वन बाई टू और ब्रैकेट में आ जाएगा x minus two a minus a x minus two upon three a, ठीक है। ये y की वैल्यू x के टर्म में अपने को मिल गई। अब इसको मैं सरल कर लेता हूँ, तो सरल करने पर एक इक्वेशन मिलेगी twenty seven a y square equal to four x minus two a का होल क्यूब, जो मैंने ये ब्लू बॉक्स में आपको दे रखा है समीकरण नंबर तीन में, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से m का विलोपन हो गया, तो ये जो समीकरण मिला अपने को, ये ही अभिष्ट अपना केंद्रज का समीकरण होगा, ठीक है बच्चों। तो सिंपल सी बात है, आप अभिलंब का समीकरण निकालें, वहाँ से जो प्राचल है उसको आप विलोप करें और वो जो अभिष्ट समीकरण प्राप्त होता है वही आपका केंद्रज का समीकरण होगा, ठीक है बच्चों। तो ये स्पष्ट हो गया आपको एक एग्जाम्पल से। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, ठीक है। Evolute निकालने की विधि आपको समझ में आ जाएगी। चलिए दूसरा एग्जाम्पल आपका है कि केंद्रज ज्ञात कीजिए। अब इसमें आपको ये पैरामेट्रिक इक्वेशंस दे रखी है, ठीक है बच्चों। क्या इक्वेशंस दे रखी है, x is equal to a cos t plus a log tan t by two, y is equal to a sine t. ये आपको पैरामेट्रिक इक्वेशंस दे रखी है किसी कर्व की, कर्व की। अब आपको इसका केंद्रज निकालना है, ठीक है। तो सॉल्यूशन क्या होगा इसका, मान लीजिए वक्र की समीकरण मैंने लिख दिया, समीकरण नंबर एक में दिखा रखी है इसको, x is equal to a cos t plus a log tan t by two एवं y is equal to a sine t, ये वक्र की समीकरण होगी। अब मैं क्या करता हूँ, मेरे को d y by d x find out करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो डी एक्स डी टी निकालेंगे, फिर डी वाई डी टी निकालेंगे, फिर d y by d x is equal to d y d t upon d x d t कर देंगे, ठीक है। तो इससे d y by d x मिल जाएगा। देखें तो डी एक्स डी टी क्या मिला अपने को, समीकरण नंबर एक में जो x की टर्म है x is equal to a cos t plus a log tan t by two, इसको अपन टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं तो डी एक्स डी टी मिल गया आपको a cos square t upon sine t. इसी तरीके से d y by d t निकालेंगे, y is equal to a sine t दिया हुआ है समीकरण नंबर एक में, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे टी के रेस्पेक्ट में तो डी वाई डी टी आ जाएगा ए कॉस टी, ठीक है। तो d y d t upon d x d t करेंगे तो डी वाई डी एक्स आ जाएगा और वो टेन इक्वल टू टी के इक्वल आएगा, जो समीकरण नंबर दो में मैंने आपको दिखा रखा है, ठीक है। तो d y by d x मिल गया। अब क्या करेंगे अपन, दिए गए समीकरण नंबर एक के बिंदु टी पर अभिलंब की समीकरण निकालेंगे, ठीक है। तो अभिलंब के समीकरण इसके आप पैरामेट्रिक इक्वेशन में देखेंगे तो टी बिंदु पर अभिलंब की समीकरण इसके लिए ये प्राप्त होगी, ठीक है बच्चों। Tan t y minus a sine t plus x minus a cos t minus a log tan t by two equal to zero. ये अपने को अभिलंब की समीकरण मिल गई, कर्व की समीकरण मिल गई, d y by d x मिल गया। ठीक है, अभिलंब की समीकरण को और सॉल्व कर लेते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में मैंने आपको बताया कि इसको सॉल्व करने पर x y x plus y tan t minus a sec t minus a log tan t by two equal to zero मिलेगा। ठीक है, इसको मैंने समीकरण नंबर तीन दे दिया। ठीक, तो ये अभिलंब की समीकरण हो गई। अब समीकरण नंबर दो में मैंने d y by d x निकाल रखा है। ठीक है बच्चों, तो ये समीकरण नंबर दो का प्राचल टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, समीकरण नंबर दो का प्राचल, तो समीकरण नंबर दो की बजाय मैं ये कहूँ कि आपका ये जो समीकरण है, ठीक है, इसको ही अपन अवकलन करते हैं ऊपर वाले को, तीन नंबर को ही। ठीक है, तो ये आपके आ गया y sec square t minus a sec t tan t minus a sec square t by two upon tan t by two into one by two equal to zero. ये मिसप्रिंट है, यहाँ समीकरण नंबर दो का प्राचल टी के सापेक्ष अवकलन करने की समीकरण नंबर तीन का अपन कर रहे हैं एक तरीके से। ठीक है बच्चों, तो करेक्ट कर लें आप इसको। तो इससे ये आपको मिल जाएगा डिफ्रेंशिएशन के बाद में, ठीक, y sec square t is equal to a sine t upon cos square t plus one by sine t. इसको और सॉल्व कर लेंगे अपन तो a upon sine t cos square t मिल गया। तो इस तरीके से y sec square t is equal to a sine t cos square t मिला। तो यहाँ से अपने y की वैल्यू निकाल लेंगे, जो मैंने ये रेड बॉक्स में आपको समीकरण नंबर चार में दे रखी है। y is equal to a cosec t प्राप्त हो जाएगा आपको। ठीक है बच्चों, यहाँ से y की वैल्यू प्राप्त हो गई, समीकरण नंबर चार में इसको दे रखा है। नेक्स्ट स्लाइड में अपन इस y की वैल्यू को ए, काम में लेंगे। ठीक है, तो समीकरण नंबर चार से y का मान समीकरण नंबर तीन में रखते हैं अपन। ठीक है बच्चों, समीकरण नंबर चार आपको दिख रहा है और समीकरण नंबर तीन भी दिख रहा है। तो ये y is equal to a cosec t है, समीकरण नंबर चार से उठा करके समीकरण नंबर तीन जो अभिलंब की समीकरण है उसमें मैंने रख दिया है। ठीक है, तो इस स्लाइड में मैंने आपको दिखा रखा है। मान रखने के बाद में अपने को क्या मिल गया, x plus a sec t minus a sec t minus a log tan t by two equal to zero. यहाँ से x की वैल्यू मिल गई मेरे को, x is equal to a log t tan t by two. इसको मैंने लॉग को सिंप्लीफाई कर लिया तो एक्सपोनेंशियल में आ गया आपका। ठीक है, तो अल्टीमेटली ये इक्वेशन का मान क्या आ गया, e की power x by a upon x by a equal to tan t by two, जो समीकरण नंबर पाँच में मैंने ग्रीन बॉक्स में दिखा रखा है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ अपन क्या करेंगे, समीकरण नंबर चार से y is equal to जो आपका ए कॉसेक टी है, ठीक है, इसमें अपन कॉसेक टी की मान रखना, इसमें अपन ये जो समीकरण नंबर पाँच है उससे मान रखना चाहेंगे तो कॉसेक टी को आपको बदलना पड़ेगा टेन में, क्योंकि ये समीकरण नंबर पाँच में टेन का मान दे रखा है। ठीक है, तो समीकरण नंबर चार y is equal to a One plus tan square t by two upon two tan t by two. ये समीकरण नंबर छः में मैंने कॉसेक टी को टेन टी बाई टू से बदल दिया हाफ एंगल में, ठीक है बच्चों, क्योंकि अपने को टेन टी बाई टू का समीकरण नंबर पाँच में मान दे रखा है, तो अब ये मान अपन समीकरण नंबर छः में रखेंगे, ठीक है। अब समीकरण नंबर छः से पाँच में, पाँच से समीकरण नंबर छः में टेन टी बाई टू का मान रखने पर तो ये मिल गया आपको y is equal to a one plus e की power two x upon a upon two e की पावर एक्स बाई ए। ये अपने वाई और एक्स में कोई रिलेशन मिल गया, ठीक है बच्चों। इसको सिंप्लीफाई करने के बाद में वन अपॉन टू ई की power minus x by a plus e की पावर एक्स बाई ए मिल गया। अब आपको पता है ई की power minus x by a plus e की पावर एक्स बाई ए जो है इसको कॉस हाइपरबोलिक लिख सकते हैं अपन, तो ये मिल गया अपने को y is equal to a cos hyperbolic x upon a, जो मैंने आपको ग्रीन बॉक्स में दिखा रखा है। तो ये जो रिलेशन आया वाई और एक्स में, ठीक है, यही अपना अभिष्ट केंद्रज का समीकरण है, ठीक है बच्चों। तो मैंने दो एग्जाम्पल लेकर के आपको केंद्रज निकालना बताया आपको, ठीक है, Evolute. तो आपका ये जो चैप्टर है एनवलप एंड एवोल्यूट्स, ठीक है, ये आज समाप्त हो गया है। इस पर आधारित आप सवाल करें, ठीक है। आपको कोई दिक्कत है तो नेक्स्ट टर्न पे अपन इसके सवाल ले लेंगे, उनको आप करने की कोशिश करें। तो सबसे पहले तो आप इन सवालों पे बेस्ड जो Evolute और एनवलप पे मैंने आपको बताया है, लेक्चर दिए हैं दो तीन, उनके आधार पर आप जो आपको एक्सरसाइज दे रखी है उनको करने की कोशिश करें बच्चों, ठीक है। तो यदि आप कर लेंगे तो नेक्स्ट टर्न पर अपन नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर आपका जो होगा वो अपन या तो कर्वेचर पे लेंगे, ठीक है, या कोई अपन सिंगुलर पॉइंट्स पे ले लेंगे, ठीक है। तो आज तो इतना ही पढ़ेंगे अपन, इस पे आधारित कुछ सवाल करें, ठीक है बच्चों। Okay, thank you very much.